हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का यूनिट 10 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे परिवर्तित रोमन संसार के बारे में। ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर के अंदर में ऑलमोस्ट 4 से 5 टॉपिक बनते हैं, जिनके बेसिस पे अक्सर एग्जाम में क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। इस चैप्टर से पहले हमने एक चैप्टर पढ़ा था जिसका नाम था रोमन साम्राज्य, जिसके अंदर में हमने डिस्कस किया था रोमन साम्राज्य की प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार की है, रोमन साम्राज्य की विस्तार की नीति किस प्रकार की है, रोमन साम्राज्य के अंदर में जो अर्थव्यवस्था थी वहां पे दासों का उपयोग किस प्रकार से किया जाता था। इस तरह के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमने उसके अंदर में डिटेल में चर्चा किया था। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा सभी व्यूअर्स से, सभी स्टूडेंट से कि आप उस चैप्टर को पहले जरूर देख लें, फिर उस चैप-, इस चैप्टर को देखें, क्योंकि दोनों चैप्टर एक दूसरे से इंटरलिंक है। उसके अंदर में हमने बात किया थोड़ा रोमन साम्राज्य के बारे में, और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं परिवर्तित रोमन संसार के बारे में। चलिए, यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो भी मैं स्टार्टिंग में आप सभी व्यूअर्स से, सभी स्टूडेंट से पूछना चाहूँगा, क्योंकि अगर आपको नाम का मतलब पता है तब आप चैप्टर को समझ सकते हो। तो यहाँ पे आप मुझे बताइए कमेंट करके कि परिवर्तित रोमन संसार का मतलब क्या है, परिवर्तित का मतलब होता क्या है। आप कमेंट करके बताइए, देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर में मैं बता दूंगा। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि इस चैप्टर के अंदर में ऑलमोस्ट 4 से 5 टॉपिक है, तो हर एक टॉपिक को हम अलग-अलग वीडियोस के अंदर में डिस्कस करने वाले हैं। छोटी-छोटी वीडियोस रहेंगे जिससे आपको समझने में आसानी रहने वाला है। तो आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है पार्ट 1 रहने वाला है, जिसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि तीसरी शताब्दी तक रोमन साम्राज्य में हुए विस्तार के बारे में, रोमन साम्राज्य किस प्रकार से विस्तार किया तीसरी शताब्दी तक, उसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं 44 ईसा पूर्व के अंदर में जूलियस सीजर की मृत्यु हो जाती है। जूलियस सीजर की मृत्यु के साथ में ही रोमन साम्राज्य वहां पे खत्म होता है और यहाँ पे परिवर्तित रोमन संसार का उदय देखा जाता है। इसके बाद 31 ईसा पूर्व के अंदर में ऑक्टेवियन करके नया शासक बनता है रोमन, रोम साम्राज्य का, और ये अपने आप को प्रिंसेप या फिर प्रथम नागरिक के तौर पे जाना जाता था। इस टाइम पीरियड के अंदर में गणतंत्र व्यवस्था बरकरार रही। गणतंत्र मतलब क्या होता है? गण मतलब लोकतंत्र मतलब व्यवस्था, जहां पे लोगों की व्यवस्था हो, लोकतंत्र की व्यवस्था हो, उसको हम गणतंत्र बोलते हैं। जितने भी महत्वपूर्ण पद हुआ उस टाइम पीरियड पे उसने अपने लोगों की वहां पे नियुक्ति करता चला गया। सेनेट जो एक तरह से परिषद है, उसके द्वारा इसको अगस्तक यानी पूज्य की पदवी दी जाती है। अगस्तक मतलब क्या होता है कि एक पूज्य जिसकी हम पूजा कर सके, जो पूजा के लायक हो, उसको यहाँ पे अगस्तक कहा जाता है। स्पेन और गाल नए उपनिवेश बसाए गए इसके द्वारा। साथ साथ में मोरक्को, इथोपिया, मिस्र और सीरिया पर भी यहाँ पे कब्जा किया गया। ऑक्टेवियन के जो मृत्यु होती है, ऑक्टेवियन की मृत्यु के बाद में इसका जो दत्तक पुत्र होता है टाइबेरियस, उसको नया शासक बनाया जाता है। दत्तक पुत्र मतलब क्या होता है कि गोद लिया वो बच्चा, उसको हम दत्तक पुत्र बोलते हैं। तो टाइबेरियस यहाँ पे नया शासक बनता है और इस वंश का जो अंत होता है 68 ईसा पूर्व के अंदर में इस वंश का अंत हो जाता है। और इस वंश का जो अंतिम शासक होता है जिसका नाम नीरो रहता है। ऑक्टेवियन इसका पहला शासक था और इसके बाद इसका जो पुत्र टाइबेरियस होता है वो दूसरा शासक बनता है और धीरे-धीरे कई सारे शासक आते हैं और 68 ईसा पूर्व के अंदर में इस वंश का अंत हो जाता है नीरो के आत्महत्या के साथ में।
अड़सठ ईसा पूर्व में जब नीरो की आत्महत्या हो जाती है तो वेस्पेसियन करके यहाँ पे नया शासक आता है रोम साम्राज्य का, और इसके हाथ में पूरा नियंत्रण आता आता है रोम साम्राज्य का। इसके बाद इसके जितने भी उत्तराधिकारी आते हैं, इसके बेटे के बेटे, बेटे के बेटे, वो 180 ईसा तक यहाँ पे शासन करते हैं रोम साम्राज्य के ऊपर में। इस वंश का जो अंत था ओलेरियस के, मतलब ओले जो इस वंश का जो अंतिम शासक था इसको ओलेरियस के नाम से जाना जाता है। इस अवधि के अंदर में इस साम्राज्य ने बहुत ज़्यादा शक्तिशाली शक्ति आई इसके पास में और समृद्धि भी देखी जाती है। सड़क मार्ग को इसने बहुत ज़्यादा दुरुस्त किया। सड़क से लेकर सिंचाई मार्ग तक का जो सिंचाई के रास्ते थे, सिंचाई के लिए जो व्यवस्था थी, उन्होंने बहुत ज़्यादा आधारभूत सुविधाओं का प्रदान किया, विकास किया। सड़क के ऊपर में इन्होंने बहुत ज़्यादा फोकस किया, ठीक है। साथ साथ में खेती कृषि को विकास करने के लिए, अर्थव्यवस्था को ग्रो करने के लिए सिंचाई व्यवस्था के ऊपर में बहुत ज़्यादा जोर दिया। नए तरह के नहरें और व्यवस्था को अपनाया गया, ठीक है। नई नई तरह की तकनीकों को अपनाया गया जिससे सिंचाई को और ज़्यादा ईजी किया जा सके, इसके लिए भी यहाँ पे जोर दिया गया। दूसरी शताब्दी के अंत तक में यहाँ पे देखा जाता है कि रोमन साम्राज्य की जो राजनीतिक व्यवस्था थी वो स्थिर रहती है। जब दूसरी शताब्दी का अंत होता है वहाँ पे रोमन साम्राज्य के अंदर में ज़्यादा उथल पुथल नहीं होता है। साथ साथ में रोमन साम्राज्य की जो सीरियाई, फिलिस्तीन का जो अनातोलिया का जो क्षेत्र था वहां पर भी विस्तार देखने के लिए मिल जाता है। रोमन साम्राज्य सीरिया के क्षेत्र में विस्तार करता है, फिलिस्तीन के क्षेत्र में विस्तार करता है और अनातोलिया के क्षेत्रों में भी यहाँ पे विस्तार करता है। दो सौ चौरासी में डायक्लीशियन रोम साम्राज्य की सत्ता पर आसीन होता है। यहाँ पे रोम साम्राज्य के विकास का एक नया चरम लिखा जाता है और अलग तरीके से जो पीछे जितना भी राजा आए, जितने भी साम्राज्य बने, जितना भी सम्राट बने, सबका अलग एक पॉइंट ऑफ व्यू था। पर यहाँ पे डायक्लीशियन जब आता है दो सौ चौरासी ईसा पूर्व के अंदर में, तो रोम साम्राज्य की पूरी हिस्ट्री बदल देता है। किस तरीके से? सबसे पहले वो क्या करता है डायक्लीशियन, यहाँ पे रोम साम्राज्य को चार स्वायत्त हिस्सों में बांट देता है। स्वायत्त मतलब क्या, जिसके खुद के अधिकार हो, जिसपे किसी का कोई अधिपत्य ना हो, इस तरीके से चार हिस्सों में बांट देता है। आपको यहाँ पे मैं एक चीजों से समझाना चाहता हूँ। आपने मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ा होगा, जहाँ पे सोलह जनपद के बारे में हमने डिस्कस किया था। मौर्य साम्राज्य के अंदर में सोलह जनपद बनाए गए थे। मगध था, ठीक है, पंचाल था, वो द्रोपर था, मतलब अलग अलग करके ना बहुत सारे थे, नाम मुझे अभी माइंड में नहीं है, बट सोलह जनपद थे। सब जब हम सोलह जनपद के बारे में बात करते हैं तो उनके पास कुछ अधिकार भी थे। किस तरह के अधिकार थे? वो राजा के अधिपत्य में काम करते थे। अगर राजा को जो टैक्स वसूलना था वो वसूल कर कर देते थे। टैक्स देने का काम जो करते थे वो सोलह जनपद क्या करते थे, ठीक है। राजा को कभी सैनिक की जरूरत है तो वो उनकी मदद करते थे। तो एक तरह से राजा का ही हेड रहता था, मतलब सभी इनके ऊपर सोलह जनपदों के ऊपर में सबसे प्रमुख कौन रहता था? राजा रहता था। राजा द्वारा अगर कोई नियम लागू किया गया तो सभी सोलह जनपद पे लागू होता था, ठीक है। राजा कंट्रोल कर सकता था, अपने मर्जी से हटा सकता था, किसी को भी बदल सकता था, ये पूरे पावर होते थे मौर्य साम्राज्य के अंदर में सोलह जनपदों का। पर जब दो सौ चौरासी ईसा पूर्व में डायक्लीशियन यहाँ पे सत्ता पर आता है तो पूरे रोम साम्राज्य को क्या करता है, चार भागों में इस तरीके से बांट देता है। कहता है ये वाला तेरा हुआ आज से, तू अपना सही तरीके से राज कर, ये वाला मेरा, ये वाला तेरा, ये वाला तेरा, ऐसा करके पूरा तरीके से बांट देता है। कौन कौन से हिस्से थे उसके बारे में हम डिस्कस करें तो डायक्लीशियन ने अपने पास पूर्वी हिस्सा रखा था रोम साम्राज्य का, साथ साथ में मैक्सिम का इसने इटली और अफ्रीका का हिस्सा दे दिया था, ठीक है। कॉन्स्टेंटिनियंस को यहाँ पे स्पेन, गाल और ब्रिटेन का हिस्सा दे दिया था और गलेरियस को यहाँ पे इलारिकम और मकदूनिया ग्रीस का हिस्सा प्राप्त हुआ था, ठीक है। जो मकदूनिया और दुनिया वाला जो हिस्सा था ये गलेरियस को यहाँ पे दे दिया गया था। 306 ईसा में डायक्लीशियन का यहाँ पे सेनावृत्त हो जाता है। सेनावृत्त मतलब क्या? सेवावृत्त। सेवावृत्त मतलब क्या होता है? वहां पे अपना रिटायरमेंट वो घोषित कर देता है, भैया अब मेरे से शासन नहीं होने वाला, मैं रिटायर हो रहा हूँ। जैसे ही यहाँ पे 306 ईसा पूर्व के अंदर में डायक्लीशियन यहाँ पे अपने आप को रिटायरमेंट घोषित करता है कि भैया अब मेरा नहीं होने वाला, ठीक है, रिटायरमेंट घोषित करता है। उसके बाद ही क्या होता है कि जो चारों सम्राट की जो व्यवस्था होती है वो समाप्त हो जाती है। समाप्त होने के पीछे रीजन क्या रहता है कि जो राजवंश थे उनकी महत्वाकांक्षाएं, जो इच्छाएं थी ना, उनके विशेष थे, वो आपस में टकराने लगती है। महत्वाकांक्षाएं आपस में टकराती हैं, जिसके कारण से यहाँ पे चार सम्राट की जो व्यवस्था थी, सम्राटी व्यवस्था थी, वो यहाँ पे पतन हो जाती है। देखो यहाँ पे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पीछे बनकर भी आया था कि जो रोमन साम्राज्य है उसके विस्तार को बताइए, तीसरी शताब्दी तक के विस्तार को, मतलब क्या, पहली शताब्दी से लेकर तीसरी शताब्दी तक का जो विस्तार रहा वो बताइए। तो यहाँ पे हमने बात किया पहली शताब्दी से स्टार्ट किया जूलियस सीजर की मृत्यु के साथ में पहली शताब्दी। दूसरी शताब्दी के अंदर में यहाँ पे दूसरे राजा बन जाते हैं, पहली शताब्दी के अंदर में जो राजा रहे रहे, साथ साथ में यहाँ पे आप दूसरी शताब्दी के अंदर में देखोगे वेस्पेसियन के जो उत्तराधिकारी थे एक सौ अस्सी साल, एक सौ अस्सी ईसा पूर्व तक शासन करते हैं। उसके बाद में दूसरे राजा ओलेरियस आ जाते हैं उनका अंतिम शासक के तौर पे, फिर उसके बाद डायक्लीशियन आ जाते हैं। और इस तरीके से यहाँ पे तीसरी शताब्दी तक का जो पूरा शासन व्यवस्था था, किस तरीके से रोमन साम्राज्य विस्तार किया, उसके बारे में हमने यहाँ पे बात कर लिया। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है, तो इसको सही तरीके से प्रिपेयर करना है। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट ये भी करूँगा कि जितने व्यूवर्स हैं हमें देख रहे हैं, जो उनको अगर हमारी वीडियो समझ में आ रही है, कहीं भी लगता है कि अगर हम उनके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, उनको हम वैल्यूबल लगते हैं, तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाएं, क्योंकि आपकी एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आगे बढ़ने के लिए वर्क कर पाते हैं, आपके लिए और अच्छे तरीके से मेहनत कर पाते हैं। यहाँ पे एक और रिक्वेस्ट करूँगा आप सभी व्यूअर्स से, अगर आपको नोट्स चाहिए जो यहाँ पे है तो आप कमेंट करते हो कोई नोट्स देते हो तो वहाँ पे कमेंट करने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे गूगल ब्लॉग पोस्ट का ब्लॉगर का वहाँ पे लिंक दिया हुआ है, आपको डायरेक्टली ब्लॉगर पे क्लिक करके ब्लॉगर पे चले जाना है। हर एक चैप्टर जो भी मैंने अभी तक करवा चुका हूँ, जितने भी वीडियो नए सिलेबस का डाला गया है, सभी का वहाँ पे आपको नोट्स मिल जाएगा, डायरेक्टली आप उसको वहाँ से देख सकते हो, वहाँ से लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के अंदर में, बाय बाय।